नमस्कार, IVTV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ निशा। Pappu Yadav ने हर वो कोशिश की इंडिया अलायंस का पार्टनर बनने के लिए, लेकिन बावजूद उनको अंततः नाकामयाबी ही हासिल हुई। अब जाकर के वो एक बड़ा फैसला करने वाले हैं जो आगे चल करके इंडिया अलायंस के लिए काफ़ी परेशानी का सबब बन सकता है। क्या कुछ फैसला करने वाले हैं, जानते हैं वरिष्ठ पत्रकार रवि उपाध्याय, वरिष्ठ सहयोगी आशुतोष मिश्रा से। सर, क्या कुछ Pappu Yadav फैसला करने वाले हैं जो आने वाले दिनों में इंडिया अलायंस के लिए परेशानी का सबब बन सकता है?
देखिए, राजेश रंजन उर्फ Pappu Yadav बिहार की राजनीति के लिए, बिहार के लिए एक जाना पहचाना नाम है और वो ऐसा नाम है जो कि हर दुख सुख में किसी के भी खड़ा रहता है, जाति धर्म से अलग हट करके। ऐसा नहीं है कि वो जादव आप देख करके जादव के लिए वो वो कतई नहीं है उस व्यक्ति में। यह मैं व्यक्तिगत रूप से जानता हूं और वो आज से नहीं, मैं 1990 के की हम बात कर रहे हैं, जिस समय वह विधायक होते थे उस समय निर्दलीय वह भी, तो वह उससे पहले से हम तो उस समय से देख रहे हैं, समझ रहे हैं उनको, तो वह आदमी एक अलग अपनी पहचान, एक अलग छवि, लोग उसको जिस तरह से कहें, बाहुबली कहें, ये कहें, तो वो बाहुबली नहीं है वो व्यक्ति। वह व्यक्ति हर सुख दुख में, हर तबके के, हर समाज के, हर वर्ग के में अपनी पहचान है उसकी, और वह मदद करता है। अब किसी भी तरह का, पटना में ही कि आप देख लीजिए जल त्रासदी कभी हुआ था, उस समय वह हर घर घर का दरवाजे दरवाजे जाके उसने, तो वह अमूमन वह हर आदमी को मदद करने वाला व्यक्ति है। तो वो ऐसे में आज Pappu Yadav, राजेश रंजन उन Pappu Yadav जन अधिकार पार्टी के जो राष्ट्रीय संरक्षक हैं, पूर्व सांसद हैं, वह कहीं ना कहीं पूर्णिया जो उनका कर्म भूमि है, जन्मस्थली कह लीजिए, सब कुछ कह लीजिए वो, तो वहाँ से वह अब लोकसभा का चुनाव में वह ताल ठोंकते हुए नजर आएंगे। और वो जैसा आपने कहा कि Pappu Yadav निश्चित रूप से इंडिया अलायंस की मजबूती के लिए तमाम तरह का प्रयास किया, लेकिन इंडिया अलायंस कह लीजिए बिहार में जो महागठबंधन है, महागठबंधन की ओर से कोई उस तरह का प्रयास नहीं किया गया जो कहीं ना कहीं Pappu Yadav जैसे जो उस विचारधारा के लोग हैं, जो समाजवादी विचारधारा कह लीजिए या एक तरह माने जो भाजपा से अलग जो एक माने होता है वो ध्रुवीकरण, वो उस दिशा में वह एक काम करने वाला व्यक्ति, उसको कहीं ना कहीं ठेस जरूर पहुंचा है, जिस लिहाज से वह बेचारा वह आदमी जो प्रयास कर रहे थे वो, तो वो निश्चित रूप से, और पांच बार जो आदमी जो सांसद रहा हो, एमएलए रहा हो, उसको वह अगर यदि कह रहा है इंडिया अलायंस की मजबूती के लिए काम करने के लिए, तो वह तो निश्चित रूप से इंडिया अलायंस के लिए तो दुखी है, बिहार में महागठबंधन के लिए भी 14.26 जो दूसरे नंबर पर जो जो सर्वे हुआ, जातीय सर्वे, उसमें यादव को दिखाया गया है। तो वो ऐसे में निश्चित रूप से Pappu Yadav के खड़ा होने से सीमांचल और कोसी का इलाका निश्चित रूप से आपको देखिएगा कि एक बड़ा झटका नजर आएगा इंडिया अलायंस को, अगर यदि Pappu Yadav चुनाव लड़ते हैं अपने अपनी पार्टी बना करके, जैसा कि वो उन्होंने किया भी था 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव में, वह चुनाव लड़ा था उन्होंने, वो चंद्रशेखर आजाद जो रावण बोलते हैं भीम आर्मी के, उनके साथ में गठबंधन अलायंस बना करके उन्होंने लड़ा था और वो काफ़ी हद तक उन्होंने उसमें पेनिट्रेट किया था वो। तो वो वही नहीं, उसके बाद से वो एक और भी अंबेडकर पार्टी है, वो सब लोग कई अलायंस मिलकर के, तो वो अब हम देखिए वो कहने क्या जा बताना यह चाह रहे हैं कि वह पूर्णिया जो क्षेत्र से जहाँ से वो लड़ना चाह रहे हैं, पूर्णिया में वह निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में 1991 में उन्होंने जीता था। फिर पूर्णिया में 1996 में उन्होंने सपा की टिकट से, समाजवादी पार्टी, मुलायम सिंह की पार्टी, अखिलेश यादव की पार्टी से वो लड़े थे और जीते थे। और उसके बाद फिर वह जो है सो पूर्णिया में वह निर्दल निर्दलीय प्रत्याशी जो है सो 1999 में वह जीते थे। तो ऐसे में दो बार वो पूर्णिया से निर्दलीय जीत चुके हैं और पांच दफे के वो सांसद हैं, एक बार के एमएलए हैं। तो यह महागठबंधन को यह दिखाई नहीं पड़ा। यह सोचने वाली बात है कि उस आदमी को अपने पॉकेट में नहीं रख पा रहा है। ये किस तरह की महागठबंधन है, ये हम समझ नहीं पा रहे हैं। तो अब आप देखिए कि किशनगंज, पूर्णिया, किशनगंज, मधेपुरा, सहरसा, अररिया और सुपौल जो इलाका है, उस इलाके में Pappu Yadav की खासी पकड़ है। Pappu Yadav उस में इलाके में उन जो आपको पाँच सात जो हम लोकसभा क्षेत्र की बात कहें या जिले की बात कहें, उस जिले में उनकी काफ़ी पकड़ है। वहाँ पर यादव वोट में उनकी इतनी अच्छी पकड़ है, और यादव ही नहीं, मुस्लिम वोट, मुस्लिम वोट में भी उनकी अच्छी खासी पकड़ है। और देखिए हमको जहाँ तक समझ पा रहे हैं कि आज वो जिस तरह से घोषणा उनकी हो रही है कि वो मतलब पूर्णिया से वो लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे, तो वो ऐसे में हो सकता है कि उनके साथ जो A I M I M है वह उनके साथ उस क्षेत्र में हाथ मिलाए और वह उनसे जुड़ते हुए नजर आए। वही नहीं, मुकेश सहनी जो विकासशील इंसान पार्टी है वह भी उनके साथ हाथ मिलाते हुए नजर आए। तो वह एक बड़ा झटका के समान होगा ये महागठबंधन के लिए कि वो राजेश रंजन और Pappu Yadav से हाथ नहीं मिला करके उस एरिया में आप देखिएगा कि मुसल, मुस्लिम पॉपुलेशन कैसा है, कटिहार, किशनगंज, अररिया और पूर्णिया, इस सब में पचास, किशनगंज में फिफ्टी परसेंट मुस्लिम पॉपुलेशन है।
उसी तरह से अररिया में आप जाइएगा 42 के आसपास मुस्लिम पॉपुलेशन है, पूर्णिया में 20% के आसपास मुस्लिम पॉपुलेशन है। तो वो पॉपुलेशन आपको इधर उधर जाएगा नहीं Pappu Yadav से, वह Pappu Yadav के पास में ही रहेगा। और यादव तो वो खुद हैं, और वो आपको यादव और मुस्लिम छोड़ दीजिए, समाज के अन्य तबके, अन्य वर्ग का वोट उनके पास आएगा, क्योंकि वह समाज के सभी वर्गों के लिए काम करते रहे हैं। तो यह एक बड़ा माने महागठबंधन के लिए हम समझते हैं कि पूर्णिया सीमांचल कोसी के इलाके में बेहतर नहीं होने जा रहा। यह देखिए, अब तेजस्वी प्रसाद यादव या लालू प्रसाद यादव, ठीक है वो मगध के क्षेत्र में इधर जो है सो वो उनका है, लेकिन मगध के क्षेत्र में भी हम समझते हैं कि Pappu Yadav अगर यदि घूमेंगे तो वहां पर भी जो है सो कहीं ना कहीं झटका के समान होगा महागठबंधन के लिए। ये इसलिए महागठबंधन जो उनको अगर यदि छोड़ रहा है या उनके साथ अलायंस नहीं कर रहा है या उनकी उनकी बात नहीं मान रहा है, उनके फोल्ड में, अपने फोल्ड में नहीं ले रहा है, तो हमको लगता है कि 2024 निश्चित रूप से इंडिया अलायंस कह लीजिए, बिहार में महागठबंधन की, की बात कर लीजिए, तो वो उसके लिए बेहतर नहीं दिखाई पड़ रहा है।
सर, आप इस बात से कहाँ तक सहमत हैं जिस तरीके से रवि सर बता रहे थे कि परेशानी का सबब बन सकता है इंडिया अलायंस के लिए Pappu Yadav जो एक बड़ा फैसला करने वाले हैं, अलग से अगर इलेक्शन लड़ने वाले हैं तो?
देखिए, इस बार का जो मुकाबला होने जा रहा है वो इंडिया अलायंस बनाम एनडीए होने जा रहा है, यानी आमने सामने की लड़ाई होने जा रही है। ऐसे में कोई तीसरा ध्रुव बनता है, कोई तीसरा धड़ा सामने आता है, कोई तीसरा मोर्चा सामने आता है, तो जाहिर तौर पर इन दोनों गठबंधनों को परेशानी होगी। लेकिन देखने वाली बात ये होती है कि कौन दल जो मोर्चा बनाता है उसके वोटर्स कौन हैं। तो ऐसे में जो Pappu Yadav के वोटर्स हैं वो माना जाता है कि इंडिया अलायंस के जो वोटर हैं वो उन्हीं पर उनकी पकड़ है। वैसे कोसी और के इलाके में वो रॉबिन हुड की छवि बनी हुई है उनकी, हर सुख दुख में वो किसी का भी हो, अगड़ी जाती हो, पिछड़ी जाती हो, सब में शरीक होते हैं वो बिना किसी के। इनफैक्ट जो उनसे बन पड़ता है वो मदद भी करते हैं, सिर्फ जाते ही नहीं हैं। और जब पटना में सर ने बताया ही, रवि सर ने, जब पूरा पटना जलमग्न हो गया था तो एकमात्र बंदा वही था जो कि ट्रैक्टर पे बैठ करके सबको राहत सामग्री पहुंचा रहा था, जहां कोई नहीं जा पा रहा था। तो ये, और Pappu Yadav ने कोशिश में कमी रत्ती भर भी नहीं की है। लालू यादव से पर्सनली मिले गए थे, तेजस्वी यादव ने बुलाया था, इफ्तार पार्टी में गए थे। जो पुरानी बातें कुछ उनसे कही गई थी उस बात को डैमेज कंट्रोल करके वो आगे बढ़ना चाह रहे थे, नज़दीकी दूरियों को नज़दीकी में तब्दील करना चाह रहे थे, लेकिन उधर से ग्रीन सिग्नल नहीं मिला, रेड सिग्नल हमेशा मिलता रहा। यही वजह है कि अब चूंकि चुनाव करीब होता जा रहा है तो उनके सामने में कोई ऑप्शन बचता नहीं है, डिसीजन लेना ही था और उन्होंने अब डिसीजन लेने का मन बना लिया है। और रवि सर के मुताबिक आज वो बड़ा फैसला ले भी सकते हैं कि पूर्णिया से लोकसभा का चुनाव लड़ने जा रहे हैं। वैसे इस बात का संकेत उन्होंने पहले भी दे दिया था, वो नाइन्टी, नाइन्टी वन नहीं, नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी 2004, 2014, इस पांच बार सांसद रह चुके हैं वो। मधेपुरा से लास्ट टाइम उन्होंने शरद यादव को हराया था, दिग्गज नेता कहे जाते हैं वो। तो और जब भी जीते हैं तो लाखों के वोटों से जीते हैं, अंतर से जीते हैं वो। तो जनाधार की कमी नहीं है, लोकप्रियता की कमी नहीं है। तो Pappu Yadav बड़े नेता में से पांच बार सांसद रह चुके हैं, 91, 96, 99, 2004 और 2014। 2014 में उन्होंने शरद यादव को परास्त किया था, जेडीयू के टिकट पर शरद यादव लड़ रहे थे, लेकिन 2019 में उनको हार मिली। इस तरीके से Pappu Yadav के लिए जनाधिकार पार्टी को ठीक है, अपनी पार्टी को वो चाह रहे थे कि इंडिया अलायंस में शामिल हो, शायद हो सकता है कि कोई शर्त रखी गई हो कि पार्टी का विलय कर लीजिए, जिसके लिए तैयार नहीं। लास्ट टाइम हम उनके प्रदेश अध्यक्ष से बात कर रहे थे, राघवेंद्र सिंह कुशवाहा से, उन्होंने कहा कि <clears throat> बताशा के लिए मठ नहीं ये होगा, मतलब छोटी-छोटी बातों के लिए हम लोग अलग नहीं रह सकते हैं, हम लोग शामिल होंगे और ठीक-ठाक बातचीत चल रही है। उम्मीद थी उन लोगों की, लेकिन लास्ट टाइम में शायद कुछ नहीं हुआ। इसी यही वजह है कि अब वो चुनाव लड़ने के लिए जा रहे हैं। और क्षेत्र बताया उन्होंने तमाम लोकसभा क्षेत्र में, और चूंकि नेक टू नेक मुकाबला होने वाला है तो Pappu Yadav जैसे नेता को अगर ओवैसी जैसी पार्टी का समर्थन मिल जाता है, मुकेश सहनी जैसी पार्टी का समर्थन मिल जाता है, तो फिर वो बड़ा जोल्ट सही में इंडिया अलायंस को हो सकता है। चूँकि जो भी वोट वो पाते हैं वो इंडिया अलायंस का ही वोट होगा और जाहिर तौर पर इंडिया अलायंस के उम्मीदवार को इसका नुकसान झेलना पड़ सकता है।
नहीं नहीं, देखिए, ऐसे भी इसको समझने वाली बात है कि सीमांचल के इलाके में ऐसे भी महागठबंधन कमजोर है, क्योंकि 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव परिणाम ने स्पष्ट कर दिया है किस तरह से एआईएम एआईएम के वहां से विधायक जीत करके आए थे। तम, तमाम प्रयासों के बावजूद, तेजस्वी यादव आरजेडी के तमाम प्रयासों के बावजूद सीमांचल इलाके में एआईएमएम ने पहली बार जो है सो ओवैसी की पार्टी ने पांच एमएलए जीत करके वहां से आए। तो वो, और ऐसे में Pappu Yadav का साथ होना, Pappu Yadav का घूमना, Pappu Yadav जब सीमांचल में जब आरजेडी से अलग रहेंगे और ओवैसी की पार्टी साथ में उनके रहेगी, तो हमको नहीं लगता है कि पूरा झाड़ू जो है सो बहारा जाता है ना, उस तरह से सफैया हो जाएगा उधर से, वो वहां पर नहीं चलने वाला है किसी का, जहां तक हम समझ पाते हैं, क्योंकि वहां के जो आबादी है जिस क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं, पूर्णिया, किशनगंज, मधेपुरा, सहरसा, अररिया और सुपौल, उस एरिया में क्या उस समय तो कटिहार, किशनगंज, ये सब क्या होगा, ये सब इस सब एरिया में तो पूरी तरह से स्वीप एकदम माने हो जाएगा अगर Pappu Yadav अगर यदि
मजबूती से लड़ते हैं।
मजबूती से लड़ते हैं। और महागठबंधन को थोड़ी सी भी अगर यदि विवेक होगी तो Pappu Yadav जैसे नेता को निश्चित रूप से अपने फोल्ड में रखेगी, या नहीं अगर यदि नहीं उसको उस तरफ के अगर यदि सात आठ दस सीट उसको उधर से लूज करना है तब तो कोई बात ही नहीं, तो फिर Pappu Yadav अगर यदि ताल ठोकेंगे तो निश्चित रूप से उसका इंपैक्ट 2024 में आपको दिखाई पड़ेगा।
नहीं, अब बिल्कुल अभी वक्त है, चूँकि Pappu Yadav ने, Pappu Yadav अभी बस ऐलान करने जा रहे हैं।
जी। ऑफिशियल
हाँ, तो अभी भी वक्त है, एक तरीके से कहा जाए तो।
नहीं नहीं, उनके कार्यकर्ता घर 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 पूर्णिया वो कार्यक्रम लगा दिया है, कार्यक्रम हो रहा है एकदम पूरी तरह से आज जो है सो माने घूमा जा रहा है, तो एकदम पूरी तरह से फोकस्ड हैं। और लेकिन हाँ, अगर यदि हमको जहां तक लगता है कि इंडिया अलायंस के नेता अगर यदि लालू प्रसाद यादव अभी भी, NitishKumar अभी भी यदि उनसे बात करेंगे तो निश्चित रूप से Pappu Yadav उतने मैच्योर्ड हैं, उतने राजनीतिक समझ वाले हैं कि वह इस बात को समझ और समझ जाएंगे और वोट का डिवीजन नहीं होने देंगे। जो उनका, जो उनके दिमाग में सेटअप है कि वो चाहते हैं कि इंडिया अलायंस मजबूती के साथ में लड़े बिहार में, सो that कि अच्छा बेहतर परिणाम हो।
जी बिल्कुल, तो जिस तरीके से Pappu Yadav ने लगातार कोशिश की कि इंडिया अलायंस का पार्टनर बने, लेकिन बावजूद इसके उनको वहां से ग्रीन सिग्नल नहीं मिला। अब जाकर के वो एक बड़ा ऐलान करने वाले हैं, आने वाले दिनों में लोकसभा का चुनाव पूर्णिया से लड़ सकते हैं। हालांकि वो ऑफिशियल अनाउंसमेंट भी करने वाले हैं, लगातार वो ये कहते हुए आते रहे कि वो पूर्णिया से लड़ेंगे, लेकिन अब जो है वो ऑफिशियल अनाउंसमेंट करने वाले हैं। तो ये देखना होगा कि क्या कुछ इंडिया अलायंस के लिए किस तरीके से जो है परेशानी का आने वाले दिनों में सबब बन सकता है। बाकी आप देख रहे थे IVTV, धन्यवाद।